हेलो दोस्तों, मैं हूं पीयूष और स्वागत है आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल Mobile Par school में। और दोस्तों अगर आप क्लास टेंथ में हैं तो आज के इस वीडियो में मैं आपको क्लास टेंथ के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन आपको पता होंगे कि आपके केमिस्ट्री में जो रिएक्शंस आते हैं उसको मैं बताने वाला हूं, जिसमें होता है कि क्या होता है जब जैसे लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर जो लेड नाइट्रेट होता है उसको अगर गर्म करेंगे, और भी ऐसे काफ़ी सारे रिएक्शंस हैं जो कि आपके Board exam में 90% चांसेस हैं कि इस बार आएगा वो आपके Board exam में, तो इसीलिए मैं ले, आपके लिए लेकर आया हूं। तो दोस्तों आपको वीडियो को पूरा एंड तक देखना है, एंड टू एंड आपको देखना है और आप अच्छे से 10 मिनट में यहां पर मैं आपको चार ऐसे आपको रिएक्शंस बताऊंगा। जी हां दोस्तों, चार रिएक्शन जो कि आप पढ़ लेते हैं तो मेरी गारंटी मानिए आपके वह Board exam में जो आपके सात सेट बनते हैं यूपी में, उसमें से एक ना एक सेट में जरूर से आएंगे, क्योंकि आपको पता है यूपी बोर्ड में सात सेट बनते हैं और उसमें से किसी ना किसी सेट में जरूर से रहेंगे। तो दोस्तों आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
आइए दोस्तों देखते हैं क्लास टेंथ का यहाँ पर अगर आप भी अपने Board exam पंचानवे प्लस लाना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए यहाँ पर हमारा जो है क्वेश्चन वह है कि मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर रिएक्शन होंगे जो कि आप देख लीजिए 10th Science के लिए हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन है हमारा कि क्या होता है जब, देखिए यहाँ पर कुछ ऐसे क्वेश्चन आते हैं आपके Board exam में और इनमें से भी कुछ क्वेश्चन आए हुए हैं जो कि कुछ 2019 में तो कुछ 2020 में, आपको मैं वही बताने वाला हूं। देखिए आपके केमिस्ट्री से है, किससे है? केमिस्ट्री से है आपके, ये केमिस्ट्री से ये मैंने लिए हैं। तो आइए देखिए, देखिए हमारा जो पहला है वह है कि लेड नाइट्रेट को गर्म करते हैं। देखिए जब लेड नाइट्रेट को गर्म करते हैं तब क्या होता है, कुल मिला के यहाँ पर हमें बताना है क्या होता है जब, केवल हमें यहाँ पर रासायनिक समीकरण ही देना है। जैसे पहला है लेड नाइट्रेट को गर्म करते हैं, जब हम लेड नाइट्रेट को गर्म करेंगे, लेड नाइट्रेट क्या हो गया है, P B N O three का होल ट्वाइस। देखिए जब हम लेड नाइट्रेट को देखिए लेड सॉरी यहाँ पर देखिए यहाँ पर थ्री लिखते हैं, यहाँ पर टू। जब हम लेड नाइट्रेट को गर्म करेंगे, ये लेड नाइट्रेट हो गया, इसको हम गर्म करेंगे, ये गर्म का देखिए सिंबल ऐसे लगेगा, आप इतना ध्यान दीजिएगा, गर्म का सिंबल ऐसे ही रहेगा। अब इसके बाद देखिए जब हम इसको थोड़ा हम जूम कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे, समझ में आए। देखिए इसको जब हम गर्म करेंगे तब ये क्या निकलेगा, लेड ऑक्साइड निकलेगा। यहाँ पर देखिए क्या निकलेगा, P B O plus four N O two plus O two.
यहाँ पर देखिए इसको अगर हम बैलेंस करना चाहें तो यहाँ पर टू पी बी और देखिए टू पी बी और देखिए हम इससे क्या कर सकते हैं बैलेंस। देखिए बैलेंस हो गया, बैलेंस यही है। अब देखिए हम दूसरा देखते हैं। यहाँ पर हम आपको जल्दी जल्दी कुल बता दे रहे हैं जो जो चीजें हैं वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इन सभी रिएक्शन को एकदम रट लीजिए। मैं आपको बता रहा हूँ ये रिएक्शन देखिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 2019 में ये रिएक्शन आई हुई है, 2019 में। और देखिए अभी मैं आपको बताता हूँ जो दूसरा रिएक्शन है वह है कि नाइट्रिक अम्ल, देखिए नाइट्रिक अम्ल कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोक्साइड, देखिए नाइट्रिक अम्ल कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से अभिक्रिया करता है, से अभिक्रिया करता है, देखिए अभिक्रिया करता है। देखिए नाइट्रिक अम्ल जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से अभिक्रिया करता है तब क्या होता है, नाइट्रिक अम्ल यहाँ पर देखिए क्या हो गया, एच एन ओ थ्री को बोलते हैं नाइट्रिक अम्ल। और जब ये किससे करता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सी ए ओ एच का होल ट्वाइस से जब अभिक्रिया करेगा तो यहाँ पर हम देखेंगे जब नाइट्रिक अम्ल एच एन ओ थ्री जब ये करेगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस होता है, तो इसका देखिए गिब्स क्या बनेगा, ये बनेगा देखिए सी ए एन ओ थ्री। देखिए ये क्या बनेगा, कैल्शियम नाइट्रेट देखिए क्या बन जाएगा यहाँ पर, सी ए एन ओ थ्री बनेगा। देखिए सी ए एन ओ थ्री का होल ट्वाइस, देखिए सी एन ओ थ्री का होल ट्वाइस प्लस इसमें से जल भी निकलेगा टू एच टू ओ, देखिए इसमें से जो होगा वो जल निकलेगा। और देखिए इसको हम बैलेंस करना चाहें तो यहाँ पर दो एच है और क्या है देखिए यहाँ पर एन ओ थ्री भी दो है तो यहाँ पर हम दो लिख देते हैं। देखिए अभी बैलेंस हो गया, सभी चीजें एकदम ही समान है, देखिए समान है। अब हम देखेंगे तीसरा, और अब देखिए तीसरा जो है वह क्या है। सभी reaction very very most important है आपके केमिस्ट्री का भी मैं बता देता हूं, आप इसी को हल्के मत लीजिएगा। अब जो मैं आपको बता रहा हूं ये 2020 में आया हुआ है। देखिए एथेनोइक, एथेनोइक अम्ल, देखिए एथेनोइक अम्ल कॉमा सोडियम कार्बोनेट, कार्बोनेट देखिए एथेनोइक अम्ल सोडियम कार्बोनेट से अभिक्रिया करता है। देखिए अभिक्रिया करता है। देखिए क्या होता है जब एथेनोइक अम्ल सोडियम कार्बोनेट से अभिक्रिया करता है। जब देखिए एथेनोइक अम्ल, एथेनोइक अम्ल का यहाँ पर देखिए सूत्र क्या होता है, C H three C double O H होता है ना, आपको ही पता है, हमको ही पता है, क्योंकि ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको पता भी होना चाहिए। एथेनोइक अम्ल C H three C double O H. देखिए हम इसको रिएक्शन करवाते हैं। देखिए जब ये सभी रिएक्शन बहुत ही ज्यादा वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये 2020 में ये आया हुआ है। तो देखिए एथेनोइक अम्ल, एथेनोइक अम्ल क्या होता है, C H three C double O H. ये जब सोडियम कार्बोनेट से अभिक्रिया करता है, सोडियम क्या हो गया, N A C O three, देखिए sodium carbonate N A two C O three होगा। देखिए जब ये इससे अभिक्रिया करेगा तो ये क्या बनाएगा, ये बनाएगा सी एच थ्री बनाएगा, सी एच थ्री और देखिए C H three C double O N A, C H three C double O N A plus C O two gas यहाँ पर और प्लस जल। देखिए इतना बनाएगा। इसको हम पहले बैलेंस करते हैं, यहाँ पर दो लगाएंगे एच, यहाँ भी दो एच लगाएंगे क्योंकि एन यहाँ पर देखिए दो था तो इसके लिए दो लगा। इसको देखिए, हाँ देखिए टू ये हो गया और एन ए। अब देख लेते हैं ये रिएक्शन बैलेंस है कि नहीं। तो देखिए ये रिएक्शन बिल्कुल ही बैलेंस है। अब आइए देखते हैं अपना फोर्थ, फोर्थ नंबर देखिए हमारे यहाँ पर क्या है। फोर्थ है एथेनॉल को सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ गर्म करते हैं। एथेनॉल को, एथेनॉल को सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के स-, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ गर्म करते हैं। आप समझिए, देखिए जब हम एथेनॉल को, एथेनॉल क्या होता है, C two H five O H, ethanol को सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ गर्म करते हैं। सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ मतलब H two S O four concentrate H two S O four, सांद्र दिया है इसलिए होगा concentrate H two S O four के साथ अगर आप इसको गर्म करेंगे तो यहां पर देखिए क्या बनेगा। तो यहां पर हम देखते हैं इसका सिर्फ हमें रिएक्शन ही देना है, इसका आ, आप कह सकते हैं इसका रासायनिक सूत्र ही देना है, फिर रासायनिक समीकरण ही। तो देखिए एथेनॉल को, एथेनॉल क्या होता है, इसका और सूत्र यहाँ पर C two H five O H, C two H five O H, इसको हम करेंगे गर्म।
इसको गर्म करेंगे कितने पर, देखिए concentrate H two S O four, H two S O four. अब हमने इसको क्यों लिखा, आपको पहले हम समझाते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा गया है एथेनॉल को सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ गर्म करते हैं। जो ये एथेनॉल है, ये है एथेनॉल, इसको सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल, ये H two S O four sulphuric अम्ल है, इसको यहाँ पर देखिए ये गर्म का सिंबल है तो इसको हम गर्म करते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा इस साइड वाला मोटा रहता है, ऐसे रहता है। तो देखिए इसको अगर हम गर्म करते हैं, यहाँ पर आप चाहे तो लिख सकते हैं 140 डिग्री सेल्सियस, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। इसको जब गर्म करेंगे तो ये बन जाएगा C two H five O C two H five. देखिए C two H five O C two H five, इसको अगर हम बैलेंस करना चाहें तो देखते हैं हम यहाँ पर सी चार है तो यहाँ पर सी चार लिखेंगे और बाकी एच पाँच, एच पाँच यहाँ पर पाँच पाँच दस है तो यहाँ भी दस हो जाएगा। देखिए two C two H five O H gives, यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, इसका गर्म हो रहा है H two S O four के साथ, तो ये बन रहा है C two H five O C two H five. तो दोस्तों देखिए यहाँ पर मैंने आपको चार very very most important reaction बताए हैं कि क्या होता है जब, और ये आपके Board exam में दो नंबर के लिए जरूर से पूछा जाता है और इस बार भी इसके आने के फुल चांसेस है, इसके 99% चांसेस हैं कि ये आपके Board exam में आए ही आए, क्योंकि जो जो यहाँ पर बताया वो सभी वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को आपको लाइक करना है, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए दोस्तों अब मिलेंगे आपको किसी दूसरे वीडियो में।